आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is growth rings are formed by the activity of. अगर हम बात करें आपके ग्रोथ रिंग्स की, तो ये जो आपकी एक एक्टिविटी हमें देखने को मिलती है, ये आपकी देखने को मिलती है एक्टिविटी ऑफ वेस्कुलर टिश्यू की वजह से। और ये वेस्कुलर टिश्यू की जो एक्टिविटी होती है ये आपको देखने को मिलती है किसमें, कैम्बियम में। तो आपका जो ऑप्शन नंबर डी है हमें दे रखे हैं xylem, phloem, both xylem and phloem या कैम्बियम। तो आपके जो ऑप्शन नंबर डी हमें दे रखा है ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है, क्योंकि ये जो आपकी एनुअल रिंग्स होती हैं, एनुअल रिंग्स या हम कह सकते हैं जो आपकी ये ग्रोथ रिंग्स होती हैं, ये जो आपकी रिस्पॉन्सिबल होती हैं, ये आपके रिस्पॉन्सिबल होती है कौन, ये पर्टिकुलरली आपके कैम्बियम। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। पर अगर हम बात करें आपके जाइलम की, तो जाइलम आपका रिस्पॉन्सिबल होता है वाटर ट्रांसपोर्टेशन के लिए, किसके अंदर, प्लांट्स के अंदर। सो वाटर का जो ट्रांसफर होता है रूट्स टू लीव्स, ये आपका करते हैं जाइलम। फ्लोएम आपका रिस्पॉन्सिबल होता है फूड के ट्रांसपोर्ट के लिए, जो कि दोनों ही क्या है, जाइलम और फ्लोएम एक तरह के वेस्कुलर टिश्यू हैं, जो कि क्या करते हैं, फ्लोएम आपका ट्रांसपोर्ट करता है फूड, कहाँ से, आपके लीव्स में फूड सिंथेसिस होता है फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस की वजह से, और ये आपके ट्रांसफर करते हैं to all other parts of the plant body. तो ऑप्शन नंबर हमें जो डी दे रखा है वो आपके इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है, that cambium is responsible for the formation of growth rings. तो option number D is the answer with this. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।